अभी तक तो मीडिया का एक खास वर्ग ही बदनाम था सरकारी संरक्षण हासिल करके देश को झूठ परोसने के लिए, लेकिन अब बाहर की बड़ी बड़ी सोशल मीडिया कंपनी भी सरकार के इस रवैये से कुछ डरी सी नजर आ रही है। यह ताजा वाक्य फेसबुक इंडिया के कार्यकलाप को देखकर साफ साफ बताया जा सकता है। The wall street journal की एक रिपोर्ट में यह कहा गया है कि भारत की सत्ताधारी पार्टी भाजपा के कुछ नेता और कार्यकर्ताओं के Facebook page से आए दिन भड़काऊ भाषण और पोस्ट किए जा रहे हैं। The wall street journal की रिपोर्ट के अनुसार फेसबुक इंडिया की पब्लिक पॉलिसी निदेशक अंकी दास ने अपने स्टाफ को कथित तौर पर यह बताया है कि भाजपा नेताओं को हिंसा के लिए दंडित करने से कंपनी की भारत में बिजनेस संभावनाओं को नुकसान हो सकता है। रिपोर्ट में तेलंगाना से भाजपा विधायक टी राजा सिंह के घृणा संदेश का उल्लेख किया गया है, जिसमें वह कथित तौर पर अल्पसंख्यकों के खिलाफ हिंसा का आह्वान कर रहे हैं। फेसबुक कंपनी की पॉलिसी की माने तो ऐसे पोस्ट करने वाले अकाउंट को तुरंत बैन कर दिया जाता है, लेकिन यहाँ फेसबुक इंडिया इन भाजपा नेताओं के ऊपर कार्रवाई से बचती नजर आ रही है। देश में एक अजीब सा डर का माहौल पैदा हो चुका है। देखना यह है वह डर का माहौल आपके दरवाजे पर दस्तक कब देता है।
राहुल गांधी एक बार फिर सरकार पर हमलावर हैं। दरअसल राहुल गांधी ने एक अमेरिकी अखबार की रिपोर्ट का हवाला देते हुए दावा किया है कि भारत में फेसबुक और व्हाट्सएप पर बीजेपी और आर एस एस का नियंत्रण है। राहुल ने एक ट्वीट में कहा कि बीजेपी और आर एस एस देश को बांटने और फेक न्यूज के जरिए नफरत फैलाने के लिए इन दोनों का इस्तेमाल कर रहे हैं।
samaj ki khabre Hindi news channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक और शेयर भी जरूर करें। अगर आपको हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, अगर किसी भी तरीके का न्यूज़ या एडवर्टाइजमेंट देना चाहते हैं तो आप हमें इस नंबर पर कॉल करें seven triple six four seven triple one zero. धन्यवाद।